नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Total Gyan में। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण अपनी krishnavani में कहते हैं कि आप सुबह उठते ही यह एक गलती भूल कर भी ना करें, आपको पूरे जीवन गरीबी और दरिद्रता के साथ-साथ बर्बादी का सामना करना पड़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपसे भी जाने अनजाने में यह गलती हो रही है तो आप यह आज का वीडियो देख लें और अपनी इस गलती को सुधार लें, नहीं तो जीवन में आपको ठोकरों के सिवा कुछ भी नहीं मिलने वाला। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, हमारे YouTube channel Total Gyan को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे चैनल से ऐसा ही ज्ञान सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों, अगर आप अपनी हर मनोकामना पूर्ण करना चाहते हैं, आप भगवान श्री कृष्णा के सच्चे भक्त हैं, तो कमेंट बॉक्स में एक बार जय श्री कृष्णा राधे राधे अवश्य लिख दें। भगवान श्री कृष्णा आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे और आपको हमेशा गरीबी मुक्त रख के एक अच्छा जीवन देने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिख दें। दोस्तों, मनुष्य जीवन एक ऐसा जीवन है जिसे गलतियों का पुतला कहा जाता है। हिंदू धर्मशास्त्री आचार्य chanakya जी ने भी अपनी chanakyaniti में इस बात का जिक्र किया है कि मनुष्य जाने अनजाने में कुछ गलतियां अवश्य करता है। इन गलतियों की वजह से ही मनुष्य को गलतियों का पुतला कहने में कोई हर्ज नहीं है। भगवान श्री कृष्ण की krishnavani कहती है कि आप अगर सुबह के समय इन गलतियों को करते हैं तो आपको इसका खमियाजा भी गलत भुगतना पड़ेगा। शास्त्रों के अनुसार आप कुछ ऐसे सुबह काम कीजिए जिससे कि भगवान श्री कृष्ण आपसे राजी हो जाए। आपको सुबह उठते ही ईश्वर वेले के समय ईश्वर का ध्यान करना चाहिए। जल्दी उठते वक्त आप सबसे पहले स्नान करें, इसके बाद चाय नाश्ता करने के बाद आप अपने ईश्वर को मनाने की कोशिश करें, अपने ईश्वर का ध्यान करें ताकि आपको अच्छे फलों की प्राप्ति हो सके। लेकिन कई लोग ऐसे भी होते हैं जो 3 बजे से 5 बजे यानी कि सुबह के समय पति पत्नी आपसी संबंधों को मजबूत करते हैं, यानी कि आपसी संबंध स्थापित करते हैं। कई लोग अपने पार्टनर के साथ तो कई गैर औरतों और मर्दों के साथ ऐसा गलत कृत्य करते हैं जो शास्त्रों के अनुसार वर्जित होता है।
दोस्तों, अगर आप इन कामों को सुबह करते हैं तो शास्त्र कहते हैं कि आप साक्षात माता लक्ष्मी को अपने घर से निकाल रहे हैं। जो लोग ऐसा काम करते हैं उनसे देवी देव नाराज हो जाते हैं। आप ऐसी गलती भूलकर भी ना करें। सुबह जल्दी उठकर आप ईश्वर का नाम लें, ईश्वर का ध्यान करें, तभी भगवान आपके ऊपर मेहरबान हो सकते हैं। गलत काम करने वालों का साथ ईश्वर छोड़ देता है, इसलिए आप सुबह गलत काम ना करें। हाँ, जरूरी है कि ये काम हमारे परिवार को बढ़ावा देने वाले होते हैं, हमारी नस्ल को बढ़ावा देने वाले होते हैं, लेकिन इन कामों का भी एक समय निर्धारित कर लीजिए। हर चीज का समय अवश्य होता है। जो सुबह का समय होता है वो ईश्वर वेला होता है। उस समय ईश्वर धरती पर आगमन करते हैं और अपने भक्तों को रोजी रोटी देने के लिए आते हैं। उस समय अगर आप गलत काम करते पकड़े गए तो ईश्वर आपसे नाराज हो जाएंगे। सुबह के समय कोई भी गलत काम ना करें, मुंह से गंदा ना बोलें, चोरी ना करें और अपशब्द बिल्कुल भी किसी कन्या को ना बोलें। अगर आप किसी कन्या को सुबह के समय अपशब्द बोल देते हैं तो मां लक्ष्मी आपसे क्रोधित हो जाती है। भगवान श्री कृष्णा आपके ऊपर अपनी कृपा दृष्टि नहीं बनाते। तो दोस्तों, ऐसी गलती आप सुबह के समय ना करें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दें। हमारे YouTube channel Total Gyan को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे चैनल से ऐसा ही ज्ञान सबसे पहले प्राप्त हो सके।